नमस्कार दोस्तों, हिंदी ग्रंथ अकादमी आरबीएससी और एनसीईआरटी पर आधारित अध्यापक भर्ती REETmains के लिए लेवल प्रथम व द्वितीय के लिए हम देख रहे हैं राजस्थान की कला संस्कृति। आज हमारी क्लास नंबर 10 रहने वाली है, जिसके अंदर राजस्थान के त्योहारों का ये भाग नंबर 2 रहेगा दोस्तों, जिसके अंदर कुछ महीनों के हिंदी हिंदुओं के त्यौहार बच्चे हैं, इसके अलावा मुस्लिमों के, सिखों के, ईसाइयों के, सिंधियों के जो त्यौहार है उनके बारे में इस क्लास के अंदर हम अध्ययन करेंगे दोस्तों। इसलिए सभी साथी अंत तक बने रहें। एक बार वीडियो को सभी साथी लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। जो साथी बाकी की क्लासें अटेंड करना चाहते हैं वो Kuchaman Online Classes ऐप के जो Kuchaman Online Classes जो आपका चैनल है उसके स्टोर में जाकर अटेंड कर सकते हैं और नोट्स है वो Kuchaman Online Classes ऐप के स्टोर में आपको मिल जाएंगे दोस्तों। तो चलते हैं आज की इस क्लास की ओर। जो लास्ट क्लास थी हमारी उसके अंदर हमने अध्ययन किया था, वो किया था हमने श्रावण महीने से लेकर चैत्र महीने तक के त्योहारों का। आज हम चैत्र महीने से शुरू करके आगे जो त्यौहार बचते हैं उनका अध्ययन करने वाले हैं दोस्तों। चैत्र महीने के त्यौहार, पहला त्यौहार आ रहा है दुलंडी, चैत्र कृष्ण एकम को दोस्तों। दुलंडी कब मनाया जाता है? चैत्र कृष्ण एकम को। चैत्र माह की कृष्ण प्रतिपदा को होली के दूसरे दिन दुलंडी छारंडी मनाई जाती है दोस्तों। इस दिन होली के अवशिष्ट राग की वंदना की जाती है वह रंग गुलाल आदि से सभी होली खेलते हैं। यह दुलंडी दोस्तों, राम राम करते हैं ना वो ही दिन दोस्तों। अगला जो त्यौहार आता है चैत्र महीने में वो आता है गुड़ला का त्यौहार या शीतला अष्टमी दोस्तों। चैत्र कृष्णा अष्टमी के दिन ये त्यौहार राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र में चैत्र कृष्णा अष्टमी के से लेकर चैत्र शुक्ला तृतीया तक मनाया जाता है। गुड़ला के त्यौहार है उसकी बात हो रही है, शीतला अष्टमी की अभी बात है जो नहीं हो रही है दोस्तों, समझे आप। यहाँ पे इस दिन स्त्रियां एकत्रित होकर कुम्हार के घर जाकर छिद्र किए हुए एक गड़े में दीपक रखकर अपने घर गीत गाती हुई लौटती है। और जोधपुर या हम बात करते हैं जोधपुर की बात करें या पश्चिमी राजस्थान जैसे मारवाड़ क्षेत्र है वहां का ये प्रमुख त्यौहार है दोस्तों, याद रखना। इसी दिन शीतला माता की पूजा भी की जाती है। शीतला अष्टमी का त्यौहार है ना, तो शीतला माता की भी पूजा इसी दिन है जो की जाती है। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रह सकता है दोस्तों। ठंडा व बासी भोजन किया जाता है, इसे हम बासेड़ा कहा जाता है। बासुड़ा जो पहले दिन का भोजन होता है दोस्तों वो इस दिन है शीतला माता को भोग लगाकर वो है जो धारण है किया जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से रह सकता है दोस्तों।
आगे हम चलते हैं और नेक्स्ट हमारा त्योहार आता है, वो आता है नववर्ष दोस्तों। नववर्ष आता है चैत्र शुक्ल एकम को दोस्तों। चैत्र शुक्ल एकम के दिन नववर्ष मनाया जाता है दोस्तों। देखिए यहां पे चैत्र शुक्ल एकम के दिन हिंदुओं का नववर्ष इसी दिन प्रारंभ होता है। इस दिन गुड़ी पड़वा का त्योहार भी मनाया जाता है। गुड़ी पड़वा का त्योहार कहां का प्रसिद्ध है? सिंपल क्वेश्चन आपके सामने, गुड़ी पड़वा का त्योहार कहां का प्रसिद्ध है दोस्तों? महाराष्ट्र का, समझे। सिंधियों का त्योहार है चेटीचंड, वो भी इसी दिन मनाया जाता है। सिंधियों का त्योहार चेटीचंड भी इसी दिन है मनाया जाता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट चीज है ये भी आपके लिए दोस्तों। जो वृहद राजस्थान था ना, उसका गठन हुआ था इस दिन, वृहद राजस्थान का, वृहद जो राजस्थान है उसका गठन हुआ था। और गठन किस दिन हुआ था? 30 मार्च को, 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को दोस्तों, समझे। यहाँ पे इसी दिन से नवरात्रा प्रारंभ होते हैं। आश्विन और चैत्र महीने में जो नवरात्रा मनाई जाती है, तो चैत्र महीने की नवरात्रा चैत्र शुक्ल एकम के दिन से प्रारंभ होते हैं और नवमी तक चलती है दोस्तों। अगला त्योहार आता है सिंजारा, चैत्र शुक्ल द्वितीया से। ये त्योहार पुत्री व पुत्रवधु के प्रति प्रेम का प्रतीक है। सिंजारा गणगौर व तीज के एक दिन पूर्व सिंजारा भेजा जाता है। गणगौर व तीज से एक दिन पहले, जो चैत्र शुक्ल तृतीया है उससे या गणगौर से एक दिन पहले सिंजारा है भेजा जाता है दोस्तों। अगला त्योहार आता है हमारे गणगौर दोस्तों, जो मनाया जाता है चैत्र शुक्ला तृतीया को दोस्तों। गणगौर त्योहार चैत्र कृष्ण एकम से प्रारंभ होकर चैत्र शुक्ल तृतीया तक गणगौर का त्योहार मनाया जाता है। अब देखिए गणगौर के अंदर सवारी है वो जयपुर की प्रसिद्ध है, जयपुर की प्रसिद्ध है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है। बिना ईसर की गौर की सवारी है वो कहां की है? जैसलमेर की। बिना ईसर के गणगौर की सवारी जैसलमेर की है। गणगौर में गण महादेव का व गौरी है गण गौर, गौरी पार्वती का प्रतीक है दोस्तों। इस दिन कुंवारी कन्याएं मनपसंद वर प्राप्ति की तथा विवाहित स्त्रियां अपने अखंड सौभाग्य की कामना करती है दोस्तों। यहां से देखिए हमने देख लिया बिना ईसर की गणगौर है जैसलमेर की है, जबकि गुलाबी गणगौर है यह नाथ द्वारा की है। गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा की है दोस्तों। इंपॉर्टेंट चीज है ये आपके लिए, याद रखना आपको। 18 दिन तक ये त्योहार चलता है। उसके अलावा दोस्तों 16 दिन तक इसमें पूजा अर्चना है वो की जाती है दोस्तों। हाड़ो ले डूब्यो गणगौर, गणगौर के दिन विसर्जन के तहत जो है झील में तालाब में डूबने से हाड़ा शासक की मृत्यु हुई थी। तो बूंदी से संबंधित है कि हाड़ो ले डूब्यो गणगौर दोस्तों। अब देखिए ये रही आपकी गुलाबी गणगौर जो चैत्र शुक्ल पंचमी के दिन मनाई जाती है दोस्तों, चैत्र शुक्ल पंचमी के दिन। अगला त्योहार आ रहा है अशोका अष्टमी या दुर्गा अष्टमी, चैत्र शुक्ल अष्टमी के दिन। इस दिन अशोक वृक्ष के पूजन का विधान है। अशोका अष्टमी के दिन, चैत्र शुक्ल अष्टमी के दिन अशोक का जो वृक्ष है उसकी पूजा की जाती है। करौली के अंदर जो केला देवी का लक्की मेला लगता है वो भी इसी दिन लगता है। लक्की मेला किसका लगता है? केला देवी के मंदिर में। केला देवी के मंदिर में यह मेला है जो लगता है दोस्तों। इसके अलावा नागौर का जो गोट मांगलोद है वहां पर दधीमती माता का भी मेला अशोकाष्टमी दुर्गाष्टमी के दिन लगता है दोस्तों। अगला है रामनवमी, चैत्र शुक्ला नवमी के दिन मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का जन्म दिवस इस दिन मनाया जाता है दोस्तों। अगले त्योहार की ओर हम बढ़ते हैं तो नेक्स्ट आ रहा है आपके, नेक्स्ट जो त्योहार है वो है महावीर जयंती दोस्तों। महावीर जयंती दोस्तों, चैत्र चैत्र शुक्ल दशमी है ना, इसमें चैत्र शुक्ल दशमी की बात आ रहा हूं मैं। उस दिन राम रावण का मेला लगता है चित्तौड़ के बड़ी सादड़ी में। महावीर जयंती चैत्र शुक्ल त्रयोदशी के दिन मनाई जाती है महावीर। और महावीर जी का मेला कहां पर लगता है? करौली में। कहां पर लगता है? करौली के अंदर दोस्तों। हनुमान जयंती चैत्र शुक्ल चैत्र पूर्णिमा है उस दिन मनाई जाती है दोस्तों हनुमान जयंती। और इस दिन जो मेला लगता है वो मेहंदीपुर में लगता है, मेहंदीपुर बालाजी का मेला। मेहंदीपुर बालाजी का मेला कहां पर लगता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दौसा के अंदर। कहां पर लगता है? दौसा में यह मेला लगता है। इसके अलावा संत पीपा की जयंती भी इसी दिन है दोस्तों। डाडी मूछ वाले बालाजी का मेला है जो सालासर चूरू के अंदर लगता है दोस्तों। ये थे हमारे चैत्र महीने के प्रमुख त्योहार दोस्तों। अगला महीना आ रहा है हमारे वैशाख महीने के त्योहार दोस्तों। और वैशाख महीने में सबसे पहले आती है दिंगा गंवर। जोधपुर में बेतमार दिंगा गंवर वैशाख करसन तृतीया को मनाई जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, दिंगा गंवर। अब देखिए दिंगा गंवर, बेतमार दिंगा गंवर, दो चीजें याद रखनी है। बेतमार दिंगा गंवर है वो तो जोधपुर की है, जबकि दिंगा गणगौर पूछी जाए ना, दिंगा गणगौर, दिंगा गणगौर, ये दिंगा गंवर है, जबकि दिंगा गणगौर ये उदयपुर की है दोस्तों। याद रखनी है दोनों आपको। और किस दिन है? वैशाख करसन तृतीया के दिन दोस्तों। आगे आ रहा अखातीज या अक्षय तृतीया, यह आता है वैशाख शुक्ल तृतीया के दिन। किसान सात अनु तथा हल्की पूजन, हल्का पूजन करके शीघ्र वर्षा की कामना के साथ ये त्योहार मनाते हैं। इस दिन राज्य में हजारों विवाह, विशेषतः बाल विवाह संपन्न होते हैं, हैं दोस्तों। आखातीज अक्षय तृतीया सर्वाधिक राजस्थान में बाल विवाह इसी दिन होता है। यह अबुसावा होता है, किसी को पूछने की जरूरत नहीं होती है, इस दिन आप शादी कर सकते हैं। भगवान परशुराम की जयंती भी आखातीज के दिन है।
इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। एक क्वेश्चन जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है कि आखा तीज के अंदर किन किन जो नगर है उनकी स्थापना हुई, तो याद रख लेना बीकानेर, नागौर और उदयपुर, इन नगरों की स्थापना आखा तीज के दिन हुई थी, इन तीनों के तीनों नगरों की दोस्तों। अगला जो त्योहार आ रहा है वो आ रहा है पीपल पूर्णिमा, जो वैशाख पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है दोस्तों, पीपल पूर्णिमा दोस्तों। और पीपल पूर्णिमा या इसी को बुद्ध पूर्णिमा भी कहा जाता है और पीपल के वृक्ष की पूजा इस दिन की जाती है दोस्तों, पीपल के वृक्ष की। सबसे इंपॉर्टेंट वैशाख पूर्णिमा के दिन जो मेला लगता है उनमें बाणगंगा मेला, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपके। बाणगंगा मेला कहां पर है? ये बाणगंगा मेला जयपुर में। कहां पर लगता है? जयपुर में बाणगंगा मेला लगता है। गौतमेश्वर मेला अरनोद प्रतापगढ़ में लगता है। मातृकुंडिया मेला जो रासमई चित्तौड़गढ़ में लगता है ना, मातृकुंडिया मेला, वो भी वैशाख पूर्णिमा के दिन ही लगता है दोस्तों। अब चलते हैं आगे हम ज्येष्ठ महीने के त्योहारों की ओर, जिनमें पहला आ रहा है वट सावित्री पूजा दोस्तों। कौन सा है? वट सावित्री पूजा, ज्येष्ठ अमावस्या के दिन। इस व्रत इस व्रत में अंतर्गत स्त्रियां बड़ या बरगद की या बड़मावस पूजा कर पुत्र व पति की आरोग्यता के लिए प्रार्थना करती है दोस्तों। यह अखंड सौभाग्य की प्राप्ति का व्रत माना जाता है और इसी दिन सीता माता का मेला प्रतापगढ़ के अंदर लगता है दोस्तों। सीताबाड़ी का मेला भी बारह के अंदर इसी दिन लगता है दोस्तों। सीताबाड़ी का मेला, सीताबाड़ी का मेला सेरिया जनजाति का कुंभ, हाड़ौती क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? सीताबाड़ी का मेला है जो ज्येष्ठ अमावस्या को लगता है। अगला है निर्जला एकादशी। निर्जला एकादशी दोस्तों ज्येष्ठ शुक्ला एकादशी के दिन इस व्रत में एकादशी के सूर्योदय से द्वादशी के सूर्योदय तक जल ग्रहण भी नहीं किया जाता। निर्जला, निर्जला एकादशी है दोस्तों। ये ये थे ज्येष्ठ महीने के त्योहार। आगे आ रहे हैं आषाढ़ महीने के त्योहार, जिनमें पहला है योगिनी एकादशी दोस्तों। आषाढ़ कृष्णा एकादशी के दिन योगिनी एकादशी का त्योहार मनाया जाता है। इस एकादशी का व्रत करने से समस्त पाप है। योगिनी एकादशी का अगर आप व्रत करते हैं तो इस दिन आपके जो भी पाप है वो क्या हो जाते हैं? नष्ट हो जाते हैं दोस्तों। अगला है देवशयनी एकादशी दोस्तों। देवशयनी एकादशी या जिसको हम प्रबोधिनी एकादशी के नाम से जानते हैं दोस्तों। आषाढ़ शुक्ला एकादशी के दिन योगिनी एकादशी करसन में आता है और देवशयनी एकादशी शुक्ला पक्ष में आता है। इस दिन से चार माह तक कोई भी मांगलिक कार्य संपन्न नहीं किए जाते हैं।
चार माह तक देव शयन पे चले जाते हैं, इस वजह से चार महीने तक कोई भी मांगलिक कार्य संपन्न नहीं होते हैं। और आषाढ़ में पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, आषाढ़ पूर्णिमा के दिन गुरु पूर्णिमा दोस्तों। इस दिन गुरु पूजन होता है और इसे ही व्यास पूर्णिमा कहा जाता है दोस्तों। व्यास पूर्णिमा, कोकिला व्रत, गुरु पूर्णिमा, यही है दोस्तों। और वेद व्यास का जन्म भी इसी दिन है, वेद व्यास का जन्म हुआ था इसी दिन दोस्तों, गुरु पूर्णिमा के दिन दोस्तों। ये थे हिंदू जो हिंदू धर्म के त्योहार दोस्तों। अब चलते हैं मुस्लिम समाज के त्योहारों की ओर। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक है पैगंबर हजरत मोहम्मद। इस्लाम धर्म के पैगंबर कौन थे? इस्लाम धर्म की बात कर रहा हूं कि इस्लाम धर्म के पैगंबर कौन थे, देख लीजिए आपके सामने है, हर एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कौन थे? पैगंबर हजरत मोहम्मद दोस्तों, समझे आप। हिजरी संवत का प्रारंभ हुआ था, शुरुआत हुआ था 622 ईस्वी के अंदर। हिजरी संवत में पहला महीना आता है मुहर्रम और अंतिम महीना आता है जिलिज। अंतिम महीना कौन सा है? जिलिज है दोस्तों। पहला त्योहार आ रहा आपके मुहर्रम, ये मुसलमानों के हिजरी सन का पहला महीना मुहर्रम है ना, हिजरी संवत का क्या है? पहला महीना है। और मुहर्रम महीने की दसवीं तारीख को मुहर्रम का त्योहार है वो मनाया जाता है। इस दिन ताजिए निकाले जाते हैं। क्या निकाले जाते हैं? ताजिए। किसकी याद में मनाया जाता है? मोहम्मद साहब के दोहिता हजरत इमाम हुसैन की याद में मुहर्रम का त्योहार है जो मनाया जाता है दोस्तों। अगला मुस्लिम समाज का जो त्योहार है वो है ईद उल मिलादुल नबी, ईद उल मिलानुद्दबी या बराव फात दोस्तों, बाराव फात, रबी उल अव्वल माह की बारहवीं तारीख, यह महीना है रबी उल अव्वल की है जो महीना है, इसकी बारहवीं तारीख को ये त्यौहार मनाया जाता है दोस्तों। यह त्यौहार पैगंबर हजरत मोहम्मद के जन्मदिन की याद में मनाया जाता है। मोहम्मद साहब का मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का यानी सऊदी अरब में इसी दिन हुआ था दोस्तों। अगला है ईद उल फितर यानी मीठी ईद, सवाल माह की पहली तारीख को। जो मीठी ईद है ये सवाल मास की प्रथम तारीख को मनाई जाती है दोस्तों। इसे सेवैयों की ईद भी कहा जाता है, ईद उल फितर, मीठी ईद या सेवैयों की ईद दोस्तों। मुस्लिम बंधु रमजान के पवित्र माह में 30 रोज तक रोजे करने के बाद शुक्रिया के तौर पर इस त्यौहार को मनाते हैं दोस्तों। और जो मीठी ईद है इसे भाईचारे का त्यौहार भी कहा जाता है। अगला त्यौहार आ रहा है मुस्लिम समाज का, वो है आपका ईद उल जुआ यानी बकरा ईद दोस्तों। जिलीज की दसवीं तारीख, जिलीज महीने की दसवीं तारीख को ईद उल जुआ बकरा ईद मनाई जाती है दोस्तों। पैगंबर हजरत इब्राहिम द्वारा, पैगंबर हजरत इब्राहिम द्वारा अपने लड़के हजरत इस्माइल, अपने लड़के हजरत इस्माइल की अल्लाह को कुर्बानी देने की स्मृति में मुसलमान प्रतीक के रूप में बकरे की इस दिन कुर्बानी देते हैं दोस्तों। अगला है सबे रात या सबे कद्र, सबे रात या सबे कद्र दोस्तों।
यह त्यौहार साबान माह की चौदहवीं तारीख की शाम को मनाया जाता है। साबान मास की चौदहवीं तारीख को शाम को यह त्यौहार मनाया जाता है। मोहम्मद साहब की खुदा से इस दिन मुलाकात हुई, इसको लेकर सबे रात सबे कद्र का त्यौहार है वो मुस्लिम समाज मनाता है दोस्तों। अगला जो मुस्लिम समाज का त्यौहार आ रहा है वो है चेहल्लुम। मुहर्रम के 40 दिनों के बाद, मुहर्रम के 40 दिनों के बाद सफर मास की 20वीं तारीख को मनाया जाता है चेहल्लुम का त्यौहार, सफर मास की 20वीं तारीख को दोस्तों। ये मुस्लिम समाज के प्रमुख त्यौहार हो गए। अब कुछ उर्स है दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं, जिनमें पहला आ रहा है उर्स गरीब नवाज अजमेर दोस्तों, उर्स गरीब नवाज अजमेर का। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की मृत्यु की बरसी के रूप में रजब की, रजब महीने की 1 से 6 तारीख को ख्वाजा का उर्स मनाया जाता है। दरगाह अजमेर में ऐतिहासिक बुलंद दरवाजे का झंडा चढ़ने के साथ ही उर्स की अनौपचारिक शुरुआत होती है। उर्स की विधिवत शुरुआत जन्नती दरवाजा खोलने से होती है। जो अगर जो बुलंद दरवाजा है वो बुलंद दरवाजे पर जब झंडा चढ़ाया जाता है तो उसे अनौपचारिक शुरुआत मानी जाती है उर्स की, लेकिन जब जन्नती दरवाजा खोला जाता है तो उसके साथ विधिवत शुरुआत उर्स की हो जाती है। चांद देखने के आधार पर 29 जयादी उलसानी को जन्नती दरवाजा खोला जाता है, वह 6 रजब को इसको बंद किया जाता है। अजमेर में उर्स के दौरान सामाजिक सद्भाव व राष्ट्रीय एकता का अनूठा संगम दिखाई देता है दोस्तों। अगला जो उर्स है वो है हमारे गलियाकोट का उर्स, डूंगरपुर, मुहर्रम महीने की 27 तारीख को मनाया जाता है। माही नदी के निकट स्थित गलियाकोट दाऊदी बोरा का प्रमुख तीर्थ स्थान है। यहाँ फखरुद्दीन पीर की क्या है, मजार स्थित है दोस्तों। तारकिन का उर्स कहां पर लगता है? नागौर के अंदर। तारकिन का उर्स नागौर में। नागौर में सूफियों की चिश्ती शाखा के संत काजी हमीदुद्दीन नागौरी की दरगाह है। सूफियों की चिश्ती शाखा है, उसके संत हमीदुद्दीन नागौरी की जो दरगाह है वो कहां पर है? नागौर में स्थित है दोस्तों, जहां अजमेर के बाद सबसे बड़ा उर्स बढ़ता है दोस्तों। अगला जो उर्स आता है वो आता है नरहड़ की दरगाह का मेला, झुंझुनू। नरहड़ की दरगाह का मेला दोस्तों। झुंझुनू जिले के नरहड़ गांव में हजरत हाजीब शक्कर, हजरत हाजीब सागर बादशाह की दरगाह है, जो शक्कर पीर बाबा की दरगाह के नाम से प्रसिद्ध है। और यहाँ करसन जन्माष्टमी के दिन विशाल मेला है। नरहड़ पीर की जो दरगाह है झुंझुनू में, वहां पर कृष्ण जन्माष्टमी के दिन विशाल मेला है वो बढ़ता है दोस्तों। ये थे मुस्लिम समाज के त्यौहार। आगे हम बात करते हैं जैनों के पर्वों की दोस्तों, जिसमें पहला है दस लक्षण पर्व है।
जैनों के त्योहारों में पहला है दस लक्षण पर्व दोस्तों। जो हिंदू महीने हैं, देखिए प्रतिवर्ष चैत्र, भाद्रपद और माघ, ये तीन हिंदू महीने हैं। इनमें शुक्ल पंचमी से पूर्णिमा तक दस लक्षण पर्व है जो मनाया जाता है जैन समाज में। यह पर्व किसी व्यक्ति से संबंधित ना होकर आत्मा के गुणों से संबंधित दस लक्षण पर्व होता है दोस्तों। जैनों का अगला जो त्योहार आता है वो आता है पर्युषण पर्व दोस्तों। कौन सा है? पर्युषण पर्व। जैन धर्म में पर्युषण पर्व महापर्व कहलाता है। जैनों का महापर्व पर्युषण पर्व है दोस्तों। पर्युषण का सात्विक अर्थ है निकट बसना। क्या अर्थ है? निकट बसना दोस्तों, समझे यहां से। दिगंबर परंपरा में इस पर्व का नाम दस लक्षण के साथ जुड़ा हुआ है, जिसका प्रारंभ भाद्रपद सुदी पंचमी से होता है और समापन चतुर्दशी को श्वेतांबर परंपरा के इस पर्व का प्रारंभ चतुर्दशी को समापन हो गया है यहाँ पे। श्वेतांबर, ये तो दिगंबर में था ना, अब श्वेतांबर में इस पर्व का जो प्रारंभ है वो भाद्रपद कृष्णा बारस से होता है, वह समापन भाद्रपद शुक्ला पंचमी को होता है। अंतिम दिन संवत्सरी पर्व मनाया जाता है। वह जैन समाज सभी लोगों से अपनी गलतियों के लिए क्षमा याचना करता है। किस दिन? पर्युषण पर्व के दिन दोस्तों। यह था आपका पर्युषण पर्व। अगला जैन समाज का आता है ऋषभ जयंती दोस्तों। चैत्र करसन नवमी, ऋषभ जयंती, चैत्र करसन नवमी को ऋषभ जयंती का त्योहार है, पर्व है, वो मनाया जाता है। इस दिन जैन समाज के प्रथम तीर्थकर ऋषभ देव का क्या हुआ था? जन्म हुआ था दोस्तों। बात करते हैं महावीर जयंती की, तो चौबीसवें जैन समाज के चौबीसवें तीर्थकर है महावीर, भगवान महावीर का जन्म, जन्मदिन चैत्र शुक्ला त्रयोदशी को महावीर जयंती के रूप में मनाते हैं। श्री महावीर जी करौली में इसी दिन विशाल मेला बढ़ता है। श्री महावीर जी का मंदिर करौली पर है, वहां पर इसी दिन विशाल मेला है जो बढ़ता है दोस्तों। ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए रह सकता है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट आता है हमारे सुगंध दशमी पर्व। कौन सा है? सुगंध दशमी पर्व। भाद्रपद शुक्ली शुक्ल की दशमी को जैन मंदिरों में सुगंधित द्रव्यों द्वारा सुगंध करते हैं। सुगंध दशमी पर्व, सुगंध दशमी भाद्रपद शुक्ल दशमी के दिन। रोट तीज भाद्रपद शुक्ल तृतीया, रोट तीज भाद्रपद शुक्ल तृतीया को जैन मतानुयायी रोट तीज का त्यों पर्व मनाते हैं, जिसमें खीर व रोट, मोटी मिस्सी रोटियां बनाई जाती है। पड़वा दोक, ये दिगंबर जैन समाज का क्षमा याचना पर्व है जो आश्विन कृष्णा एकम को मनाया जाता है। तो समझिए यहाँ पे पड़वा दोक आश्विन करसन एकम के दिन, आश्विन करसन एकम के दिन मनाया जाता है दोस्तों। ये जैन समाज के प्रमुख त्योहार थे। आगे हम चलते हैं तो आते हैं हमारे सिंधी समाज के पर्व दोस्तों, जिनमें थदड़ी या बड़ी सातम भाद्रपद करसना सप्तमी के दिन। कौन किसका आया दोस्तों? सबसे पहले सिंधी समाज के त्योहार आए हैं दोस्तों, थतड़ी या बड़ी सातम।
जिसको भाद्रपद कृष्णा सप्तमी के दिन इसको मनाया जाता है। इससे इस दिन सिंधी समाज के लोग बास्योड़ा मनाते हैं। शीतलाष्टमी के धोख लगता है ना, उसी प्रकार ये सिंधियों का क्या है, बास्योड़ा त्योहार है, थथड़ी या बड़ी सातम। चालीसा महोत्सव, सिंधी प्रांत के बादशाह मरक शाह के जुल्मों से परेशान होकर सिंधी समाज के लोगों ने 40 दिन का व्रत किया था तथा 40वें दिन झूलेलाल का अवतार हुआ था और झूलेलाल के अवतार के रूप में चालीसा महोत्सव मनाया जाता है। 40 दिन तक का व्रत होता है दोस्तों, 16 जुलाई से 24 अगस्त तक दोस्तों, 16 जुलाई से 16 जुलाई से 24 अगस्त तक ये त्योहार है जो मनाया जाता है। अगला है जो सिंधी समाज का, वो है चेटी चंड या झूलेलाल जयंती, चैत्र शुक्ल एकम के दिन। सिंधी समाज झूलेलाल का जन्म दिवस चेटीचंड के पर्व के रूप में मनाया जाता है। चैत्र शुक्ल, चैत्र शुक्ल एकम के रूप में ये त्यौहार है वो मनाया जाता है। और जो झूलेलाल है उनको वरुण का अवतार माना जाता है। झूलेलाल को वरुण का अवतार माना जाता है। किसको माना जाता है? झूलेलाल को वरुण का अवतार दोस्तों। असुन सुचंड पर्व फाल्गुन शुक्ल चतुर्दशी के दिन, सुचंड पर्व है वो फाल्गुन शुक्ल चतुर्दशी के दिन सिंधियों के द्वारा मनाया जाता है दोस्तों। अब आते हैं हमारे सिख समाज के पर्व, जिसमें पहला है लोहड़ी। मकर संक्रांति की पूर्व संध्या यानी कि 13 जनवरी को यह त्योहार मनाया जाता है। कौन सा? लोहड़ी का त्योहार मनाया जाता है दोस्तों। वैसाखी 13 अप्रैल सोलह सौ सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी को सिखों के दसवें गुरु थे गोविंद सिंह ने आनंदपुर साहिब रोपड़ पंजाब में खालसा पंथ की स्थापना की। उसी को लेकर वैसाखी का त्योहार है 13 अप्रैल के दिन मनाया जाता है दोस्तों। अगला जो त्योहार आता है सिख समाज का वो है गुरु नानक जयंती। गुरु नानक जयंती सिख धर्म के प्रवर्तक गुरु नानक सिख है, उस जो सिख गुरु नानक है वो सिख धर्म के क्या थे? प्रवर्तक। और इनकी जयंती कार्तिक पूर्णिमा को मनाई जाती है। किस दिन मनाई जाती है? कार्तिक पूर्णिमा के दिन दोस्तों। अगला है गुरु गोविंद सिंह जयंती। गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें व अंतिम गुरु थे। इन्होंने उत्तराधिकारी गुरु परंपरा समाप्त कर गुरु ग्रंथ साहिब को गुरु घोषित किया। पौष शुक्ला सप्तमी को इनका जन्म दिवस मनाया जाता है, पौष शुक्ला सप्तमी के दिन दोस्तों। गुरु गोविंद सिंह के पिता गुरु तेग बहादुर ने औरंगजेब की नीतियों का कठोरता से विरोध किया था, परिणाम स्वरूप उन्हें शहीद होना पड़ा था। गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में सोलह ईस्वी के अंदर हुआ था दोस्तों। तो त्योहारों के अंदर कोई समझाने वाली बात नहीं होती है मित्रों। त्योहारों के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या करना रहता है, हमें याद करने रहते हैं कि स्थिति को कौन सा त्योहार मनाया जाता है दोस्तों। अब बचते हैं हमारे आगे जो बचते हैं ईसाई समाज के त्योहार।
ईसाई धर्म के प्रवर्तक है ईसा मसीह, जिनका जन्म बेथलेहम नगर में चार ईसा पूर्व में हुआ। कालांतर में ईसाई धर्म दो प्रमुख मतों में विभक्त हो गया, प्रोटेस्टेंट व रोमन। दो धर्मों के अंदर जो ईसाई धर्म है वो बट जाता है। और इनका जो त्यौहार है मुख्य, उनमें पहला आता है हमारे, वो आता है दोस्तों क्रिसमस। कौन सा त्यौहार है? क्रिसमस। 25 दिसंबर को ईसा मसीह का जन्मदिन क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है। मेरी क्रिसमस, क्रिसमस डे या मेरी क्रिसमस 25 दिसंबर को ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में ये मनाया जाता है। नववर्ष दिवस, ईसा ईस्वी सन की पहली जनवरी को नववर्ष दिवस मनाया जाता है। एक जनवरी के दिन, एक जनवरी के दिन नववर्ष ईसाई समाज में मनाया जाता है दोस्तों। ईस्टर, ईसाइयों की मान्यता है कि इस दिन ईसा क्या हुए थे, ईसा मसीह है वो पुनर्जन जीवित हुए थे, और ईस्टर का त्यौहार है वो मनाया जाता है। मार्च अप्रैल में पूर्णिमा के दिन यह मनाया जाता है। गुड फ्राइडे, ईस्टर के रविवार के पूर्व वाले शुक्रवार, ईस्टर के रविवार से पूर्व जो ईस्टर का त्यौहार मनाया जाता है उससे पहले वाले रवि, इस ईस्टर के रविवार वाले, ईस्टर के रविवार के पूर्व वाले शुक्रवार को यह त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन ईसा मसीह को सूली पर लटाया, लटकाया गया था, इसी दिन जो आपका गुड फ्राइडे मनाया जाता है दोस्तों। अगला है एसेंशन डे, ईस्टर के 40 दिन बाद ईसा मसीह के स्वेच्छा से पुनः स्वर्ग लौट जाने के उपलक्ष्य में ईसाई समाज द्वारा हर्षोल्लास के साथ असेंशन संडे है वो मनाया जाता है। अब बचता हमारा वो बचता नवरोज, जो पारसियों के नववर्ष का प्रारंभ नवरोज से होता है। जो पारसियों का नव नववर्ष होता है वो नवरोज के साथ होता है दोस्तों। और ये थे हमारे हिंदुओं के, सिखों के, ईसाइयों के, सिंधियों के, जैनों के और मुस्लिमों के त्यौहार दोस्तों। कैसी लगी आपको ये दोनों क्लासें? दोनों क्लासें अभी तक आपने अटेंड नहीं की है तो प्लेलिस्ट में जाकर पहली क्लास भी आप अटेंड कर सकते हैं। कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।